याद रहे, मुझे प्रेम के भाग्य में राजयोग ही चाहिए।
दुनिया में श्री
तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फिल्म Prem Geet 3 के Box Office Collections के बारे में। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि एक इंडो नेपाली फिल्म है जिसके लीड में आपको नेपाल सिनेमा के सुपरस्टार Pradeep Khadka और Kristina Gurung नजर आई है। वहीं दोस्तों इस फिल्म का डायरेक्शन किया है चेतन गुरुंग और संतोष सेन जी ने। ये एक दोस्तों period action drama love story film है जिसका एक्शन काफी बेहतरीन था। नेपाली फिल्म होने की वजह से दोस्तों इस फिल्म का बजट भी कम था और इस फिल्म ने अपने पहले ही दिन अपने बजट को रिकवर कर लिया था। 3 करोड़ इस फिल्म का बजट था और 3 करोड़ रुपए इस फिल्म के प्रमोशंस में खर्च हुए थे। यानी कि दोस्तों टोटल 6 करोड़ रुपए में ये फिल्म इंडियन सिनेमाघरों और दुनिया भर में रिलीज कर दी गई थी। अपने पहले ही दिन लगभग 5 करोड़ रुपए की ओपनिंग लेने वाली इस फिल्म ने शुरुआती 3 दिनों के वीकेंड में ही लगभग 13 से 14 करोड़ रुपए के आंकड़ों को पार कर लिया था। लेकिन अगर बात की जाए यहाँ पर फिल्म Prem Geet 3 के फर्स्ट वीक के कलेक्शंस की, तो दोस्तों अपने फर्स्ट वीक में दुनिया भर से इस फिल्म ने 19 करोड़ रुपए कमाए, सेकेंड वीक में कमाए लगभग 7 करोड़ रुपए और वहीं थर्ड वीकेंड में इस फिल्म के जो कलेक्शंस थे वो लगभग 3 से 4 करोड़ रुपए के रहे हैं। ऐसे में दोस्तों ये फिल्म दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर लगभग 35 करोड़ रुपए के आंकड़ों को पार कर चुकी है और इसी के साथ दोस्तों ये फिल्म एक बड़ी ब्लॉकबस्टर बन चुकी है। आपको दोस्तों ये फिल्म कैसी लगी और क्या Prem Geet 4 भी बनना चाहिए या नहीं, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। बात की जाए दोस्तों अब यहाँ पर इस हफ्ते रिलीज होने जा रही फिल्म राम सेतु के बारे में, तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। तो फाइनली दोस्तों 7000 साल पुरानी इंडियन हिस्ट्री को दिखाता हुआ धमाकेदार एक्शन से भरा हुआ राम सेतु का ट्रेलर रिलीज कर दिया गया है जो कि 2 मिनट 10 सेकंड का है। लेकिन दोस्तों इस 2 मिनट 10 सेकंड के ट्रेलर में आपको इतने सारे गूज़बम्प सीन देखने को मिल रहे हैं जिसके बाद आप इस फिल्म को देखने के लिए एक्साइटेड हो जाएंगे। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं फिल्म राम सेतु के ट्रेलर के बारे में, Box Office Predictions के बारे में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा अगर आप भी अक्षय कुमार की much awaited film Ram Setu का इंतजार बड़ी ही बेसब्री से कर रहे हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि त्रेता युग में बनाए गए भगवान राम जी के प्यार के प्रतीक राम सेतु के ऊपर बनाई जा रही एक्शन एडवेंचरस और हिस्टोरिकल फिल्म है यहाँ पर राम सेतु।
जिसके लीड में आपको बॉलीवुड के खिलाड़ी भैया अक्षय कुमार एक आर्कियोलॉजिस्ट के कैरेक्टर में नजर आने वाले हैं। उनका साथ देने को तैयार है दोस्तों इस फिल्म में जैकलिन फर्नांडिस, नुसरत भरूचा और सत्यदेव। दोस्तों बताते चले आपको कि लगभग 150 करोड़ रुपए के बजट से बनने वाली ये फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 25 अक्टूबर यानी कि दिवाली के एक दिन बाद रिलीज होने वाली है, जिसका आज एक शानदार ट्रेलर रिलीज किया गया। ट्रेलर दोस्तों काफी प्रोमिसिंग है और दोस्तों इस फिल्म के ट्रेलर में आपको वो सभी चीजें देखने को मिली है जो आप इस फिल्म से उम्मीदें लेकर बैठे हैं। यानी कि दोस्तों सबसे मेन तो इस फिल्म को हिस्ट्री के तौर पर दिखाया जा रहा है, यानी कि माइथोलॉजी के तौर पर नहीं। साथ ही साथ दोस्तों जो बैकग्राउंड म्यूजिक है हमें इस फिल्म में सुनने को मिल रहा है वो रोंगटे खड़े कर देता है। अक्षय कुमार का एक्शन दोस्तों इस फिल्म में हमें देखने को मिलने वाला है। उनके साथ ही दोस्तों जैकलिन और नुसरत भरूचा की जो जोड़ी है वो काफी अच्छी नजर आ रही है। सत्यदेव का दोस्तों कैरेक्टर इस फिल्म में इंप्रेसिव लग रहा है। साथ ही साथ दोस्तों जो लोकेशंस, विजुअल्स और डायलॉग्स भी इस फिल्म में हमें सुनने को मिलने वाले हैं वो भी काफी गूजबम्प भरे हुए हैं। यानी कि दोस्तों ओवरऑल देखा जाए तो राम सेतु का ट्रेलर ऑडियंस को काफी पसंद आ रहा है और ये फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर इस साल बॉलीवुड की रिलीज होने वाली सबसे बड़ी ओपनर फिल्म के लिस्ट में शामिल हो जाने जा रही है। इस फिल्म को दोस्तों हिंदी, तमिल और तेलुगु में 25 अक्टूबर को रिलीज किया जाना है और इस फिल्म को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अपने पहले दिन लगभग 30 से 35 करोड़ या फिर 40 करोड़ रुपए की भी ओपनिंग मिल सकती है। दोस्तों बताते चले आपको कि अभिषेक शर्मा जो कि इससे पहले परमाणु जैसी बेहतरीन फिल्म बना चुके हैं, उन्होंने इस फिल्म का डायरेक्शन किया है और जी स्टूडियो अमेजन प्राइम ने मिलकर इस फिल्म को प्रोड्यूस किया है। तो दोस्तों फिलहाल मैं तो इस फिल्म के ट्रेलर को देखकर यही कहना चाहूंगा कि जिस तरह से टीजर ने सभी को इम्प्रेस किया था उतना ही बेहतरीन इस फिल्म के ट्रेलर ने भी किया है। और लास्ट वाले सीन में अक्षय कुमार का जो डायलॉग सुनने के बाद दोस्तों आपके रोंगटे भी खड़े होने वाले हैं। यानी कि दोस्तों ओवरऑल देखा जाए तो ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर नए नए रिकॉर्ड्स बना सकती है और अपने पहले ही दिन लगभग 35 से 40 करोड़ रुपए की ओपनिंग इंडियन बॉक्स ऑफिस पर आसानी से ले सकती है। आपको दोस्तों इस फिल्म का ट्रेलर कैसा लगा हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और बॉक्स ऑफिस बॉलीवुड साउथ से जुड़ी एवं राम सेतु की एडवांस बुकिंग और बॉक्स ऑफिस कलेक्शन डेली जानने के लिए आपके अपने चैनल BOLLYWOOD REVIEW को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा दोस्तों।